मैंने उसे प्रपोर्स किया, बोली पागल है गया, मैंने गात जो मरजी कहले तरे कदमों के नीचे हूँ, और पागल तो मैं सुरू से हूँ, पहले पढ़ाई के पीछा था, अब तेरे पीछे हूँ तेरे साथ हमेशा के लिए रहना था, इसलिए थोड़ी बहुत रोक्टो की थी, तु सच बता किसी और वज़ा से कभी लड़ा क्या, मैं तो अपनी मा के सामने तेरे लिए रो पड़ा, तु सच बता, थुझे इतना सा भी फरक पड़ा क्या एक माँ अपने बच्चे को उठाती और गोधी में रख लेती है, एक बाप अपने बच्चे को उठाता और कंदे में रख लेता है, माँ सोचती है कि मैं वो सब कुछ दिखाऊं जो मैंने देखा है, बाप सोचता है कि मैं वो सब कुछ दिखाऊं जो मैंने भी नहीं देख सरकार बदलते हुएście मैंने कितने मंतरी हैं सप्रकार बदलते हुए मुझे और नफरत मेंसे कुछ भी अच्छा नहीं लगा मैंने अपना यार देखा है दिलदार बदलते हुए सबन्य बश्यां मेरे हैं तुम लोगों की धोगये से मुझे गंटा फरक नहीं पड़ता हमसे सीख कर गए हैं जो आज उपर चड़ रहे हैं अपने उस्ताद का शुक्रिया तो क्या करना साले आज हमें ही चैलेंज कर रहे हैं हार जाएगा छोटू सब चले गए थे मुझे छोड़ के लेकिन वो मेरे साथ खड़ी थी उसके प्यार पे कैसे शक कर लू मैं यारो इसके एटियेम और बुलट वाले जमाने में उसने स्प्लेंडर वाले से महबबत करी थी जब मेरा मुझे खुलता है कोई मतलब की आवाज तो नहीं कहता कि जो अपनों की जगह बिठाये हैं दिल से निभाये हैं रिष्टे जम मेरा मुझे खुलता है कोई मतलब की आवाज तो नहीं कहता हम बुरे हैं तो खरे हैं ये दुनिया भी जानती है कम से कम कोई तेरी तरह दोखे बाज तो नहीं कहता जेनाब केंची ने अपना मूँ यू मोड लिया कहती लड़किया काटने में मुझसे आगे निकल गई है और हलपास मेड़े पूछने वालो मेरे बाबू ने खाना खाया गया एक बात तो बताओ अभी एग लास मा को पानी पिलाया क्या माब आप सुपोर्ट करते हैं इसलिए लोगों से लड़ रहे हैं परिश्टा पे लड़कियों के कपड़े घट रहे हैं और इनको वहम है की इनके फॉलवर्स बढ़ रहे हैं तुम्हें वो हालात क्या देगा अजीब कोई कितना भी करीबी हो तेरा बुरा वक्त तेरा सचा साथी और तुम्हों सोच भी नहीं सकते कि वो हालात तुम्हें क्या देगा और मेरी बात बुरी लगे तो माफ कीजिये जणाब जो आपको वक्त नहीं दे सकता वो आपका साथ क्या देगा है ये पटके आप वो मेरी अच्छी दोस्त है लेकिन बाद में प्यार हो गया तो हम आजाद थे आजाद है आजाद रहेंगे हम आजाद थे आजाद हैं आजाद रहेंगे और तुम हम से लड़कर कटवाल होगे सिरपना हम जिन्दाबाद थे जिन्दाबाद हैं जिन्दाबाद रहेंगे बर्बाद हो गया सब कुछ कहीं कोई होफ है क्या बर्बाद हो गया सब कुछ कहीं कोई होफ है क्या बाई तार 98 मिल गई एक्स का स्कूफ है क्या इन बुजदिलों की बातों में मत आओ मैंने कामियाबी को पसीने के संग देखा है कि नेगिटिव लोगों से दूर रहो मैंने कामियाबी को पसीने के संग देखा है और जो मिला है उसमें खुश रहा है दोस्त, मैंने महलों में लोगों को तंग देखा है आज मुस्कुरा कर देखा किसीने, फिर याद आया, ऐसे एक चेहरे ने हमें बर्बाद किया था कभी किसी से लड़ना नहीं और बाब ने इसे काया है कभी किसी से डरना नहीं जिसका कोई तुक नहीं बनता वो गलतियां दुबारा कर रही थी मैं आप किसी और की हो गई हूं अपनी हरकतों से इशारा कर रही थी अबे चल निकल विचारी सोच नी होगी कोई रोहन प्रीच जैसा या दलजी दोसान जैसा लड़का मिलेगा वो उसका सपना तो तिड़के हो एक काँच की तरह तूटेगा जब मेरे जैसा मिलेगा क्योंकि जब मौकरी नहीं थी तो हर महीने घर जाते थे अब मौकरी हो गई तो चार महीने पांच महीने फेस्टिवल टू फेस्टिवल ऐसे रेंडम कभी भी नहीं तो उस पे की एक घर बनाने के खातिर एक घर बनाने के खातिर मैं अपना घर छोड़ाया हूं एक घर बनाने के खातिर मैं अपना घर छोड़ाया हूँ और ये कैसी भूख है रोटी की ये कैसी भूख है रोटी की जहां मैं सब को भूखा छोड़ाया हूँ एक घर बनाने के खातिर मैं अपना घर छोड़ाया हूँ मुझे ड्रम में नौक किया और मैं बोला कि सर मेरी क्या गलती थी मुझे क्यों नो किया लेडिस की बात सुनी उसको रिवैप किया लेकिन मेरे को किसी ने नहीं दिया मुझे लो लिमोट दिखाया मेरे घर में मेरी माता पिता ने ये नहीं सिखाया कि किसी को लो लिमोट दिखाना मैं बहुत अच्छे गर का हूँ माने मुझे तर्बियत दिये कि बेटा किसी को लो लिमूट मत दिखाना उन्होंने मुझे किल करने नहीं दिया मेरा रैंक माइनस हो गया और मेरा सारा लूट ले लिया हम मांग ये करते हैं मेरा सबसे पहला जो MP40 मुझे वह चाहिए कि उन्होंने मेरे से ये लूट लिया मुझे मेरा MP40 चाहिए